हेलो बच्चों, तो कैसे हैं आप सभी लोग। थोड़ा सा वीडियो प्रॉपर नहीं आ पा रहा है, ठीक है। एक्चुअली जो मेरा रिकॉर्ड करता था वो थोड़ा है नहीं भाई, है ना, वो एक्चुअली क्लासेस वगैरह उसका स्टार्ट हो गया इसके वजह से, बट कोशिश करते हैं कि उसको कंटिन्यू करें, ठीक है। टाइमिंग वगैरह का एडजस्टमेंट हम करेंगे, फिर उसके अकॉर्डिंग आपका क्लास आते रहेंगे, ठीक है। तो प्लीज़ हम ना आपको बोलेंगे पढ़ाई को रोकना नहीं है, उसको कंटिन्यू करते जाइए, क्योंकि ऑलरेडी ऑलमोस्ट बहुत सारा वीडियो इस पर डाला हुआ है जिसको आप देख करके आप अपने टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। और आज जो हम टॉपिक बताने वाले हैं, इसका जैसे फर्स्ट टॉपिक सेकंड टॉपिक हम क्लियर कर चुके थे, वो reproduction के रिगार्डिंग। सबसे पहला जो मैंने बता दिया था different mode of asexual reproduction, फिर बता दिया था जो sexual reproduction in human being से रिलेटेड जो भी प्रोसेस था सारा चीज़ बता दिया था, वो दोनों को वीडियो को देख लेंगे, ठीक है। एक टॉपिक हमारा आता है, जैसे कि अगर मान लो कि हमारे पास कॉमन चीज़ है, जैसे इसका तो तुम पहचानते हो, बहुत बड़ा फैन हो गए तुम लोग, ठीक है। इसी तरह से फिर इसको भी जानते हो, ये शुगर केन है और ये क्या है हमारा रोज होगा, ठीक है। तो इसका कैसे इसमें मतलब कि प्रोपागेशन होता है, इसका उत्पत्ति कैसे होता है, हम practical concept के साथ इसको डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। कौन सा पार्ट से कैसे डेवलपमेंट करते हैं। जैसे देखो इस मेथड का नाम होता है, जैसे हम लोग अभी डिस्कस करेंगे असेक्सुअल reproduction, असेक्सुअल reproduction, ठीक है, असेक्सुअल reproduction. और इस असेक्सुअल reproduction में जो हम लोग चर्चा करने वाले हैं उस टॉपिक का मेथड जो है, इसमें असेक्सुअल reproduction में जो कॉमन मेथड हम लोग डिस्कस करने वाले हैं उस मेथड का नाम है क्या, reproduction by vegetative, vegetative propagation, ठीक है, vegetative propagation. तो इस मेथड से कैसे reproduction करवाया जाता है इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे आपसे, ठीक है। देखो सबसे पहले तो वेजिटेटिव्स का मतलब क्या होता है, the parts, ठीक है ना। और प्रोपागेशन क्या होता है, तो प्रोपोग्यूल, मतलब क्या कहते हैं, कोई भी फ्लावरिंग प्लांट हुआ उसका किसी भी कंपोनेंट से आप क्या करते हैं, प्रोसेस परफॉर्म करते हैं reproduction का, इसको क्या कहते हैं, vegetative propagation. और इस vegetative propagation को हम लोग दो मेथड से परफॉर्म करवाते हैं, ठीक है। सबसे पहला एक हमारा होता है Natural method, Natural method, और सेकेंड हमारा होता है artificial method, artificial method. Natural method में क्या होता है, जनरली इसके किसी भी पार्ट से आप डेवलप करवा सकते हैं। It may be stem, root और लीव्स, ठीक है। कितना लोग बोलता है सर जब हम इसमें इन्वॉल्वमेंट है तो ये Natural के अंतर्गत में आ, कैसे कर सकते हैं, क्योंकि ह्यूमन एफर्ट के, ठीक है भाई, लेकिन ह्यूमन एफर्ट की बात आती है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, सबसे पहली बात, क्योंकि इसमें नेचुरली क्या होता है कि ये जो स्टेम, रूट्स एंड लीव्स जो होता है ये Natural कंपोनेंट्स होता है, ठीक है ना। ये Natural कंपोनेंट्स है, किसका है, the components of flowering plant.
फ्लावरिंग प्लांट का ही नेचुरल कंपोनेंट्स है, ठीक है, इसको आपने नहीं जनरेट किया है, लेकिन प्रोसेस जब आर्टिफिशियल में आता है तो उसमें तीन कंपोनेंट शामिल हो जाते हैं। और इसमें जो आर्टिफिशियल में तीन कंपोनेंट जो शामिल होते हैं वो है हमारा सबसे पहला इसमें आ जाता है आर्टिफिशियल वाला में, वो होता है हमारा reproduction बाय कटिंग प्रोसेस, ठीक है। सेकेंड इसमें आता है लेयरिंग प्रोसेस, और फिर फाइनली जो हमारा थर्ड जो आता है इसमें वो होता है ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग, ठीक है। तो ये तीन प्रोसेस artificial propagation में है, इसको हम अभी practical के साथ कॉन्सेप्ट भी आपको देंगे, ठीक है। तो वीडियो के साथ आप बने रहेंगे। चलिए देखिए vegetative propagation क्या होता है, तो vegetative propagation is the mode of asexual reproduction. याद रखेंगे ये असेक्सुअल reproduction के केस में ही आता है, असेक्सुअल reproduction के केस में ही आता है। और ये दो तरह से होता है। प्रोपागेशन का मतलब मैंने बताया प्रोपाग्यूल कहते हैं, प्रोपाग्यूल का मतलब पार्ट्स, है ना। इसमें जैसे किसी भी कंपोनेंट से, जैसे सपोज that मैंने आलू भी लाया, ठीक है, आपको हम दिखाते हैं कहाँ गया, हाँ ये देखो ये पोटैटोज है, ठीक है, इसके बारे में तो फैमिलियर होंगे। अब इस, इसमें देखो जो पोर्शन निकला हुआ है, हेलो बकलोल देखो ये जो पोर्शन इसमें निकला हुआ है, है ना, ये वाइट वाइट दिख रहा है आपको, ये वाइट वाइट दिख रहा है ना, इसको आई बर्ड कहते हैं, राइट। और इस आई बर्ड से इसका प्लांट डेवलप्ड होता है, फिर से ढेर सारा पोटैटोस यहाँ डेवलप्ड होते हैं, समझ गए। तो ये क्या हुआ ना, किसी भी कंपोनेंट से आप ढेर सारा प्रोडक्शन करवा रहे हैं, समझ गए ना। तो इस केस में कैसे डेवलपमेंट करवाया जाता है उसके रिगार्डिंग हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो याद रखेंगे vegetative propagation asexual reproduction के अंतर्गत में आता है। कटिंग, लेयरिंग, ग्राफ्टिंग के बाद भी एक प्रोसेस इसमें शामिल कर सकते हैं और वो होता है हमारा टिश्यू कल्चर, टिश्यू कल्चर, ठीक है। ये प्रोसेस भी हमारा शामिल होता है इसके अंतर्गत में आर्टिफिशियल वाला में। नेचुरल वाला में क्या होता है ना, सिंपल कोई भी कंपोनेंट, जैसे अगर हम एक कॉमन बात करते हैं, वो क्या करना है ना, आपको फील्ड में जाकर के ऑब्जर्व करना है, ठीक है ना। सपोज that कोई फील्ड है, ये मान लो कोई फील्ड है, ठीक है, ये कोई फील्ड है, और फील्ड में क्या होता है कि पहले यहाँ पे मान लेते हैं कि कुछ समय पहले यहाँ पर जो सीजन था वो चल रहा था, मान लीजिए summer season, right, summer season. तो समर सीजन के केस में क्या होता है, छोटे-छोटे जो ग्रास उगे होते हैं ना, वो क्या होता है, ड्राई अप हो जाता है, सूख जाता है, और सूखने के कारण उसका स्टेम, है ना, जो जड़ स्टेम जो होता है वो वहीं पे मतलब स्प्रेड रहता है, ठीक है। और आप क्या ऑब्जर्व करोगे ड्यूरिंग रेनी सीजन, माने जब बरसात आया, ठीक है, जब बारिश आया, पूरा रेन आया, ऊपर से रेनफॉल हुआ, रेनफॉल के टाइम में क्या होता है, इसमें आप देखिएगा कि कुछ समय के बाद ही इसमें ना ग्रीन ग्रीन प्लांट वगैरह का डेवलपमेंट हो जाता है, छोटे छोटे ग्रास का ग्रोथ होता है। इसका मतलब क्या हुआ, ये जो नेचुरल कंपोनेंट यहाँ पे था, नेचुरल Natural कंपोनेंट यहाँ पे जो पौधा के द्वारा था वो कौन सा था, स्टेम इसका, ठीक है ना। और इस स्टेम से न्यू प्लांटलेट्स का डेवलपमेंट हुआ, न्यू प्लांटलेट्स, है ना, मतलब छोटा छोटा टुकड़ा, प्लांट्स का छोटा छोटा टुकड़ा का डेवलपमेंट हो जाता है या नए प्लांट्स का डेवलपमेंट हो जाता है, तो ये चला आता है स्टेम के द्वारा, राइट। उसी तरह से अगर तुमको रूट के बारे में बोल रहा है तो स्वीट पोटैटो, शकरकंद के बारे में जानते हैं, है? तो उसमें क्या होता है आप देखिएगा कि उसमें जनरली जो भी उसका कंपोनेंट होता है आप उसका जैसे निकालिएगा तो क्या दिखेगा आपको, कुछ समथिंग इस प्रकार से आपको दिखेगा, जैसे कि उसका बड़ा बड़ा इसी में जैसे रूट निकला हुआ रहता है, ठीक है ना, रूट हेयर्स के टाइप में निकला हुआ रहेगा। और इसी कंपोनेंट से क्या करता है, जैसे ही इसको सॉइल के अंदर आप डालते हैं तो ये जो रूट है ना, फिर से क्या करेगा, इस रूट से न्यू स्वीट पोटैटोज का प्लांट डेवलप हो जाएगा, ठीक है। तो न्यू डेवलपमेंट होगा वहां पे, तो इसीलिए वो जो चला आता है वो हमारा किसके अंतर्गत में चला गया, तो वो हमारा आ जाता है रिप्रोडक्शन बाय कौन सा प्रोसेस में आ जाता है, vegetative propagation, लेकिन कौन सा कंपोनेंट से, तो यहाँ रूट के द्वारा, ठीक है। और हमारे पास एकदम कॉमन है और वो है क्या, लीफ के बारे में। तो देखिए लीफ वाला हम दिखाने के लिए ना एक लाइन है, ठीक है, और एक क्या है लीफ वाला, तो हम इसमें ना दिखाते हैं आपको तोड़ करके एक लीव्स को इसको, ठीक है। ये देखिए ब्रायोफाइलम है, ठीक है, ये हमारे पास क्या है, ब्रायोफाइलम, ठीक है, ये ब्रायोफाइलम है। तो ब्रायोफाइलम में, ब्रायोफाइलम में क्या होता है, जैसे देखो ये लीव्स है ना, ये लीव्स, ये लीव्स के लास्ट वाला पोर्शन को हम लोग बोलते हैं मार्जिन, ठीक है ना, मार्जिन पोर्शन बोलते हैं। और इस मार्जिन पोर्शन को आप एजेस भी कह सकते हो, जिसको किनारा कहा जाता है, ठीक है। और इस किनारे वाला पोर्शन में क्या होता है, यहाँ पे एक किनारे वाला पोर्शन में क्या होता है आपको पता होना चाहिए कि यहीं पे ना इसका डेवलपमेंट होता है सीड्स वगैरह का, ठीक है। ये देखिए मार्जिनल पोर्शन पे, किनारे वाला पोर्शन में देख रहे हो, ये टीनी प्लांटलेट्स डेवलप कर लेता है, ठीक है। और एक फिर कुछ समय के बाद पेरेंट्स से, ये जो पेरेंट्स ब्रायोफाइलम का लीफ है उससे डी अटैच होता है, मतलब सेपरेट हो जाता है, ठीक है, ये पेरेंट से डी अटैच हो जाता है। नाउ सबसे पहले मैंने क्या बताया, ब्रायोफाइलम जो होता है वो नेचुरल vegetative propagation से डेवलप्ड होता है, नेचुरल vegetative propagation से। और जब नेचुरल vegetative propagation से डेवलप्ड होगा तो कैसे, तो नेचुरली जब vegetative propagation से डेवलप्ड होता है तो आपको हम बता देंगे क्यों यहाँ पे जो कंपोनेंट है वो होता है with the help of leaves. और इस लीव्स के लीव्स बना दो जी, बना देते हैं, ठीक है, कैसे है इसका भाई? अच्छा चलो ठीक है, नॉट कलाकार बट कोशिश करते हैं बना देने के लिए, ठीक है। अब ये देखो, चलो ठीक है, लग रहा है पत्ता की तरह, हाँ चलो कोई दिक्कत नहीं, समझ जाओ। यहाँ मेन समझिए कॉन्सेप्ट को, ठीक है। अब हम क्या बोल रहे हैं, जैसे ब्रायोफाइलम का जो लीफ हुआ, इसके मार्जिनल वाला जो एजेस है ना, किनारे वाला पोर्शन, ठीक है, ये एजेस वाला पोर्शन बोलते हैं इसको, किनारे के, है ना, इसी को मार्जिन भी बोल रहे हैं, ठीक है। तो इस पोर्शन पे ही ना क्या होता है, जैसे ही ये मैच्योरिटी पे पहुंचता है, मतलब एक सर्टेन टाइम पे, ठीक है, और इस टाइम पे क्या होता है, इसका सीड ना छोटा सा रूट्स वगैरह डेवलपमेंट कर रहा है। ये देखो, इसका देखो ना, एकदम साफ दिख रहा है ना, देखो ये पोर्शन, अब ये हट गया, ये डी अटैच कर दिया मैंने, ठीक है। और जैसे ये डी अटैच होगा ना, मिट्टी में गिरेगा, न्यू प्लांटलेट्स न्यू प्लांट्स में डेवलपमेंट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आ जाता है हमारा कौन सा मेथड में, तो ये हमारा आ गया reproduction by vegetative propagation and the propagule, यानी कौन सा कंपोनेंट लिया हमने, तो लीव्स का लिया, ठीक है ना, यहाँ पत्ती के द्वारा मैंने डेवलपमेंट करवाया, ठीक है। तो प्रोपोग्यूल के मेथड से, यानी प्रोपोग्यूल जो कंपोनेंट होता है उससे हम वेजिटेटिव पार्ट का प्रोपोगेशन करवाते हैं, ये vegetative propagation के अंतर्गत में आ जाता है, इससे डेवलपमेंट करवाया जाता है। तो तीन मेन मेन कंपोनेंट थे, ठीक है ना, एक कंपोनेंट आ जाता है या प्रोपाग्यूल आ जाता है, राइट। अब यहाँ पे टर्म आता है artificial propagation क्या होता है, तो आर्टिफिशियल किसी भी प्लांट को, है ना, आ, मतलब कोई भी vegetative propagation को अलग डिफरेंट तरीका से, जिसमें तीन मेथड आते हैं, है ना, इसमें जानते हैं मेन डिफरेंस क्या होता है, यहाँ पे आपको रेगुलर देखने की जरूरत नहीं है, यानी एकदम ना के बराबर ह्यूमन एफर्ट, है ना, ह्यूमन एफर्ट यहाँ पे कुछ भी नहीं है, आपको कोई देखभाल नहीं, बस एक बार लगा दिया छोड़ दो, ठीक है ना। अब यहाँ पे लेकिन क्या है ना, ह्यूमन एफर्ट मैक्सिमम चाहिए, ह्यूमन एफर्ट बहुत ज़्यादा चाहिए, मतलब आपको समय समय पे निगरानी करना पड़ेगा, स्पेशली जब टिश्यू कल्चर करते हैं तब और, ठीक है, उस टाइम हम लोग को फोकस करना पड़ता है। अब इसमें कॉमन मेथड होता है आर्टिफिशियल में, सबसे पहला हमारा दिया हुआ है कटिंग। तो कुछ नहीं होता है, किसी भी पेरेंट प्लांट से कट करके सॉइल में दूसरे जगह लगा देते हैं, उसको हम कटिंग कहते हैं। अभी हम practical करके दिखाएंगे इसको, ठीक है। सेकंड हमारा आता है लेयरिंग। अब देखो कटिंग में ना, कटिंग किसको करोगे पता है तुमको, कटिंग में जैसे तुम्हारा हो गया, अभी देख रहा है ना, इसको तो जानवे करते होगे, है ना, बहुत कॉमन है ये, है ना, इंगेजमेंट में देना होता है, समझ गए ना। तो एक कटिंग वगैरह होता है, बाकी एक फरवरी महीना में कौन तो डे होता है उसमें। तो कटिंग में क्या होता है, तो कटिंग में आपको पता है ना, किसी भी पेरेंट प्लांट का कट पोर्शन ज्यादातर सब में कॉमन नहीं होगा, लेकिन जो रोज प्लांट मैंने लिया, शुगर केन वगैरह, उसमें कटिंग प्रोसेस से शामिल होता है, तो याद रखिएगा रोज वगैरह में याद रखेंगे इसको, ठीक है, शुगर केन वगैरह भी आ जाता है, ठीक है।
तो कटिंग एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसे पेरेंट्स प्लांट में से किसी भी कट पोर्शन को लेकर सॉइल में लगा देने से नया प्लांट का डेवलपमेंट हो जाए। That comes under artificial vegetative propagation in the process of cutting, है ना, कटिंग के प्रोसेस में, ठीक है। Are you getting my point? चलो लेयरिंग क्या होता है, तो लेयरिंग किसको कहते हैं ना, तो लेयरिंग क्या होता है ना, सिंपल ये भी तरीका है। इसमें क्या होता है ना कि सबसे पहले आपको समझना होगा, इसमें क्या होता है कि वैसा पौधा जिसका डाली थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए, ठीक है, डाली सॉफ्ट होना चाहिए, ब्रांचेस पूरा हुआ, ठीक है, बड़ा सा पौधा बना दिए, उसका ब्रांचेस जब हुआ और ये ब्रांचेस सॉफ्ट है और इस ब्रांच के पोर्शन को ना सॉइल में क्या करना है, आपको प्लेस कर देना है, सॉइल में यहाँ पे प्लेस कर देना है। और फिर क्या होता है, पेरेंट यहाँ पे जैसे सॉइल में जाता है, यहाँ रूट बना लेता है, ऊपर में सूट का डेवलपमेंट होना शुरू हो जाता है। और कुछ समय के बाद ये पेरेंट से डी अटैच हो जाता है, पेरेंट प्लांट से, ठीक है ना। तो इस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं लेयरिंग। इसको क्या नाम देते हैं, लेयरिंग। याद रखेंगे, इसको हम लोग कहते हैं लेयरिंग, ठीक है। लेकिन आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद जैसे ये लेयरिंग प्रोसेस हो गया, यहाँ पे तो सेपरेट हो गया। और याद रखें लेयरिंग के बारे में पूछेगा तो जैस्मिन जाने, जैस्मिन, जैस्मिन चमेली बेली कुछ होगा देख लेना, ये जैस्मिन वगैरह में लेयरिंग का हम लोग, लेयरिंग के द्वारा जैस्मिन का ग्रोथ करवाया जाता है, ठीक है। और इसके बाद आ जाओ ग्राफ्टिंग, है ना। ग्राफ्टिंग एकदम इंपॉर्टेंट है, समझो। ग्राफ्टिंग का, ग्राफ्टिंग जो प्रोसेस होता है ना, जब हम ग्राफ्टिंग के बारे में बात करेंगे, ग्राफ्टिंग के बारे में बात करेंगे तो इसमें आपको याद रखना है, इसमें दो कंपोनेंट होता है, सिकोन, ठीक है, और एक होता है स्टॉक, सिकोन और स्टॉक, ठीक है। इसमें दो पार्ट तुमको लेना होगा। मेन इसमें पता है कटिंग का रूल पता होना चाहिए, कैसे इसको कट कर रहे हैं। अगर मान लो, देखो सबसे पहले मान लो कि इसमें करेंगे कि इसमें, तो इसके लिए आप या तो लेमन है, लेमन वाला में कर सकते हैं, नींबू, नींबू का पौधा है, मैंगोज है, आम का पौधा हो गया, एप्पल हो गया, इसमें आप उसका अलग अलग, ये क्यों करते हैं, आर्टिफिशियल vegetative propagation के पीछे काउज पूछा जाता है, तो याद रखना to obtain desirable character, to obtain desirable character, desirable character, है ना, माने जो कैरेक्टर हम ऑब्टेन करना चाहते हैं, जो हमारा इच्छा है, उसको पाने के लिए हम आर्टिफिशियल vegetative propagation करते हैं। आज तरह तरह के गेंदा के फूल, गुलाब जामुन, सॉरी गुलाब जामुन के नहीं, माने चमेली के फूल, बेली के फूल, है ना, और अड़हुल के फूल, सारा चीज़ मिलता है। ये सब आर्टिफिशियल vegetative propagation का ही एप्लीकेशन होता है। बाकी इसी के अकॉर्डिंग जब क्रॉस करवाना शुरू होता है तब जाके हाइब्रिडाइजेशन जो हेरिडिटी एंड एवोल्यूशन में पढ़ना होता है हम लोग को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हम ग्राफ्टिंग मेथड में बता रहे हैं, दो कंपोनेंट होता है, एक का नाम है सिकोन, सेकंड का नाम है स्टॉक, S T O C K होता होगा साथ, ठीक है। अब देखो क्या करते हैं ना, जैसे देखो मान लो कि यहाँ पे हम एक गमला बनाया, ठीक है, गमला है जी, हमका है ये था, चलो ठीक है, एक गमला बनाया मैंने। अब इस गमला में मान लो पहले से हमने नींबू का पेड़ लगा रखा है, राइट, नींबू का पेड़ लगा रखा है, नींबू यहाँ पे समझ रहे हो, चाय में डालने वाला वो छोटका नींबुआ है, ठीक है, नींबू का पेड़ मैंने लगा रखा है। अब हम क्या करना चाहते हैं, है ना, इस पे हम क्या करना चाहते हैं ना, एक देखो, एक नींबू हो गया चाय वाला डालने वाला, और एक होता है ना बड़ा सा नींबू आता है, वो क्या बोलते हैं, कुछ कुछ पूजा वूजा होता है, घघरवा नींबू जो बड़ा साइज का होता है, थोड़ा सा देख लीजिएगा, वो मार्केट में अवेलेबल होता है, तो है तो नहीं, नहीं तो दिखाते हैं, ठीक है। तो इसमें क्या करते हैं, उसी का प्रजाति, ये ना कि आम में है तो महुआ से इसको रिएक्ट करा देगा, नहीं, ठीक है ना, एक ही प्रजाति होना चाहिए, species should be same, right. तो इसमें क्या होता है देखो, जिसमें इसको पहले तो एकदम क्रॉस कट करना होता है, इसको बारीकी से, ठीक है, इस तरह से कट किया मैंने, ठीक है, ये पोर्शन को कट किया, और जिस जो प्लांट पे दूसरे को आप लगाने वाले हैं उसको जिस पे लगाने वाले हैं तो इसको कहते हैं स्टॉक, याद रखना, जिसको क्या कहते हैं, जिस पे लगाया जाना है उसको स्टॉक कहते हैं। तो देखो अब ई लोल्हा यहाँ से कटा हुआ है, देख रहे हो, हाई पोर्शन हुआ इसका कटा हुआ है, तो इसका मतलब जो अगला आएगा वो उधर से कटा होना चाहिए, देख रहे हो, इसका मतलब ये इस पोजीशन से कटेगा तब ना जाके एडजस्ट होगा। तो देखो ऊपर का जो पार्ट रहता है, ऊपर का पार्ट को सिकोन कहते हैं, ठीक है, सिकोन कहते हैं, ठीक है, ये ऊपर वाला पोर्शन को सिकोन, नीचे वाला पोर्शन को स्टॉक, ये दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। आप फिर यहाँ पे पन्नी मार दीजिए, पूरा एकदम लपेट करके बढ़िया से छोड़ दीजिए। उसके बाद पंद्रह दिन बाद देखो ये ऐसा क्यों करते हैं, कटिंग शुड बी फ्रेश। कारण क्या होता है, क्योंकि तुमको पता है ना जी, यहाँ पानी वगैरह पानी वगैरह पहुंचाना होगा ना, जाइलम और फ्लोएम वेसल है, ठीक है, यहाँ पे तो दो कंपोनेंट है, जाइलम हो गया और फ्लोएम हो गया। तो जब तक इसका ट्यूब कनेक्टेड नहीं रहेगा जाइलम और फ्लोएम, तो ये तो ट्रांसपोर्ट नहीं कर पाएगा ना। तो इन सारी का भी आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, वीडियो को रिकॉल करके देखेंगे। अभी हम इसको practical के साथ practical concept हम दिखाते हैं, ठीक है। तो देखो तो देखो जैसा कि हम अभी तुमको बता रहे थे कैसे कैसे किया जाता है, हम आ गए हैं अपने खेत में, ठीक है ना, ये छोटा सा खेत है, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे practical concept तुमको देने वाले हैं, please continue with the videos. देखो सबसे पहले बात ना, यहाँ पे ना एक कंपोनेंट है, समझो, do you know this flower, comment करके जरूर बताना ये कौन सा फ्लावर है, ठीक है। तो देखो ये जो जैसा भी फ्लावर है ना, एक्चुअली इसको बाइसेक्सुअल फ्लावर कहते हैं। Do you know why bisexual flower? क्योंकि इसमें ना male and female reproductive part एक ही पौधा में पाया जाता है, ठीक है। तो कौन सा ये है बता देना तुम, और इसका मोड ऑफ reproduction क्या होता है प्लीज़ ये भी बताना, ठीक है ना। तभी हम अपना खेत घुमाते हैं तुमको। चलो देखो इस खेत में ये मिर्चाई रोपा हुआ है, नहीं लहसुन होगा, पता नहीं कुछ भी है, अब don't know. चलो देखो ये आर्टिफिशियल vegetative propagation का सिंपल सा मेथड होता है, जिसको हम कहते हैं बाय कटिंग, ठीक है, कटिंग के द्वारा। तो कटिंग में मैंने इसका पेरेंट प्लांट था, पेरेंट प्लांट, और इस पेरेंट प्लांट से मैंने क्या किया, एक छोटा सा कट पोर्शन लिया, ठीक है। अब इस कट पोर्शन को हम क्या करेंगे ना, इसमें देख रहे थे इसमें मॉइस्चर मतलब नमी है, ठीक है, सॉइल में नमी है और इस नमी है तो इसलिए मैंने इसको प्लेस किया, ठीक है। अब इसको प्लेस कर देंगे तो इसमें सिंपली क्या होगा, after certain interval of time, कुछ समय के बाद क्या होगा, ऑटोमेटिक इसमें लीव्स, उसका रूट्स वगैरह का डेवलपमेंट होगा और फिर से पुनः निर्माण हो जाएगा। तो ये हो गया सिंपल मेथड बाय कटिंग, ठीक है। लेयरिंग, लेयरिंग कर सकते हैं इस पौधा को तो, लेकिन इस लेयरिंग में ना कुछ करना नहीं होता है, ठीक है। इसमें क्या करना होता है, देखो इसका जो पोर्शन है, है ना, इसमें हम क्या करेंगे, इसका जो पोर्शन है इसको हम क्या करते हैं ना, यहाँ पे मट्टी में क्या करते हैं, इसको डाल देते हैं, ठीक है। और इस पोर्शन में मट्टी, मट्टी में जैसे प्लेस किया, कुछ समय के बाद क्या होगा ना, यहाँ पे रूट डेवलपमेंट होगा, पेरेंट से डी अटैच कर देंगे, वो लेयरिंग हो जाता है। अब देखो ग्राफ्टिंग, ग्राफ्टिंग में क्या करना होता है, मेन कटिंग इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसका कटिंग ऐसा कुछ होना चाहिए, कटिंग, कटिंग इसका टफ होता है, ठीक है। और एक कटिंग में कुछ इस तरह से शेप देना होता है, देखो कैसा जाएगा कटिंग में, ये देखो एकदम कट गया बढ़िया, ठीक है। अब ये देखो बिल्कुल ठीक है। अब ये जो कटा हुआ पोर्शन है, अब हम तुमको एक बताते हैं कंपोनेंट। सबसे पहले देखो इसमें मैंने दो कंपोनेंट्स के बारे में बात किया था, ठीक है। नंबर वन जो कंपोनेंट्स है, जैसे देखिए इधर फोकस करो, है ना, जैसे नंबर वन कंपोनेंट है, ये मान लो कि कौन सा पोर्शन है, इसमें मान लो एक गमला लगा हुआ है, तो जिस पोर्शन पे हम लगाते हैं, ठीक है, तो इसमें तो मेरे पास एक ही है ना जी, एक ही है। अगर अलग कंपोनेंट्स वगैरह में हम लोग करते हैं तो अगर इसको हमने लगा दिया, देखो इसको ना ये आई बर्ड बोलते हैं इसमें भी, ठीक है, जिसको अखुआ कहा जाता है, और इस अखुआ वाला पोर्शन को ही हम लोग डालते हैं सॉइल में ताकि यहाँ से डेवलपमेंट हो जाए, ठीक है ना, यहाँ से नए प्लांट्स का डेवलपमेंट होगा। अब इसको जिस तरह से पोजीशन में काटा हुआ है तो इस पोर्शन को उसी तरह से देखो, तुमको पता है ना, अभी बताया, जो मतलब कि गमला में रहता है उसको हम क्या कहते हैं, उसको स्टॉक कहते हैं, और जो ऊपर जो डालते हैं ना उसको सिकॉन कहते हैं, ठीक है। तो ये इसको ऐसे प्लेस करना पड़ता है, ठीक है, इस तरह से। और फिर क्या करते हैं हम लोग ना, टेप से इसको कवर कर देते हैं, तो ऊपर वाला को सिकोन, नीचे वाला को स्टॉक, ये होता है हमारा ग्राफ्टिंग। अब एक क्या होता है, एक और चीज़ है, देखो ये पटैटोज है। पटैटोज में अब से दो तरह से मेथड होता है। सबसे पहली बात क्या हुआ ना कि जितना आई बर्ड दिया हुआ है, इस हर आई बर्ड से आप नया प्लांट्स का डेवलपमेंट कर सकते हैं, और नहीं तो फिर सिंपल मेथड होता है, इसी को डाल सकते हैं। तो देखो हम ना क्या करते हैं, इतना आई बर्ड हमको दिख रहा है, ठीक है, ये आई बर्ड का कंपोनेंट दिखा ना, ये स्टोर करके फूड रखता है, जो फूड इसमें स्टोर रहता है उसको स्टार्च कहते हैं, ठीक है। ये स्टार्च करके दो चार दिन के बाद हम वीडियो फिर से बनाएंगे, तुमको दिखाएंगे कहाँ कहाँ पौधा मेरे यहाँ डेवलपमेंट हुआ कि नहीं, कि मेरा प्लांट फ्लॉप हो गया, ठीक है। तो देखो हम इसी के जगह कहीं पे एक कंपोनेंट में ना इसमें ही हम लगा देते हैं इसको, ठीक है। ये हम बीज बो दिया, आलू लगा दिया, ठीक है। अब कुछ समय के बाद देखना यहाँ पे आलू का भरमार हो जाएगा, है ना। ये सब हाइब्रिड वाला आलू था, देखते हैं दस-दस किलो के आलू निकलेगा, ठीक है। तो ये हो गया। और कॉमन सा मेथड है हमारे पास ये जो ब्रायोफाइलम का, तो इसमें हमने दिखाया था आपको कि देखो पेरेंट्स के प्लांट से ही डी अटैच हो जाता है, एकदम सिंपल है ये, है ना। देखो इसका पोर्शन से भी देखो यहाँ पे डेवलपमेंट किया हुआ है, तो इसको भी हमने बिक दिया, ठीक है। यहाँ इसको लगा दिया, ये ऑटोमेटिक कुछ समय के बाद ऑटोमेटिक इसको लगाने की नीड नहीं है, ऑटोमेटिक अपने आप खुद पे खुद डेवलप कर जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको ये पूरा सिस्टम समझ में आया होगा, ठीक है। अगले वीडियो में हम vegetative propagation का एक टिश्यू कल्चर जो बचा है वो बता देंगे, समझा देंगे। आई थिंक ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो।